Hello and welcome back to tech web YouTube channel. So आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो एक ये नया ransomware आया है Ehiz के नाम से, जो कि कल रात से ही बहुत सारे कंप्यूटर्स पे स्प्रेड हो रहा है। और अगर आपके कंप्यूटर में ये virus आया है तो ये बहुत ही ख़तरनाक virus है। अगर हम इसको कंपेयर करेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ virus से, जैसे अगर हमारे पास कोई वर्म आता है या हमारे पास कोई अगर ट्रोजन आता है तो उनका जो सिंपली काम होता है आपके कंप्यूटर को स्लो डाउन कर देते हैं। लेकिन ये जो virus है ये बहुत ही ख़तरनाक virus है। ये आपके कंप्यूटर को स्लो करने के साथ साथ आपसे जो है ransom की डिमांड करता है, जो कि 980 डॉलर्स जो है ये डिमांड करता है अगर आपको ये देने हैं आपकी Files को रिकवर करने के लिए। तो पहले ये जो virus है, जैसे ही आपके कंप्यूटर में ये virus आ जाता है, आपकी जितनी भी Files होती है आपके कंप्यूटर में, चाहे आपके पास कोई वर्ड डॉक्यूमेंट हो, पीडीएफ हो, इमेज हो, वीडियोज़ हो, ऑडियो हो, ईमेल्स हो, जो भी आपके कंप्यूटर में होता है वो encrypted हो जाता है विद द पर्टिकुलर extension. जैसे कि ये वाला एक्सटेंशन, इसका नाम Ehiz है, तो हर किसी फाइल के लास्ट में जो एक्सटेंशन लगेगा Ehiz। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप इस virus को हैंडल करेंगे अपने कंप्यूटर में और कैसे इस virus को आप Remove करेंगे और कुछ डेटा रिकवरी सॉफ्टवेयर की मदद से आप कैसे कुछ अपने डेटा को डिक्रिप्ट कर सकते हैं। क्योंकि अभी जो ये virus है ये नया virus है और अभी तक इसका कोई भी decrypter अवेलेबल नहीं है। अगर आप देखेंगे बहुत सारे वीडियोस आज या कल के ही सारे के सारे आपको जो है यूट्यूब पे मिल जाएंगे। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और पहले मैं आपको बताने वाला हूं ये जो virus है ये बिलोंग करता है stop djvu family से, जो कि लगभग इसके 400 वारंट्स है और इससे पहले भी अभी तक बहुत सारे वारंट्स है। लगभग 200 या 220 के आसपास जो भी वारंट्स थे उनके डिक्रिप्टर्स लगभग अवेलेबल है। लेकिन उसके बाद जो अगस्त के बाद जितने भी अभी तक जो ransomware अटैक्स आते हैं सब ऑनलाइन आईडी यूज़ करते हैं, ऑनलाइन की यूज़ करते हैं और अभी तक किसी का भी जो है decrypter अवेलेबल नहीं है मार्केट में। अगर हम बात करेंगे जो EMS की वेबसाइट है, EMS software की वेबसाइट है, वो डील करते हैं ransomware से और जैसे ही आपके कंप्यूटर में ये ransomware आता है तो आपको जो है ransomware जो रिपोर्ट करना पड़ता है। No no more ransomware dot com एक वेबसाइट है, वहाँ पर आप जो है इसको रिपोर्ट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि virus को आप Remove कैसे करेंगे और किन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है जैसे ही आपके कंप्यूटर में ये virus आ जाता है। तो पहला चीज़ जो आपको ध्यान में रखना है, जैसे ही आपके कंप्यूटर में ये virus आ जाता है आपको इंटरनेट से जो है डिस्कनेक्ट होना है और अपने कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट नहीं करने देना है। ठीक है, ये पहली बात है। दूसरी बात जो है वो ये है कि जैसे ही आप यूट्यूब पे कोई सोल्यूशन के लिए ढूंढेंगे आपको बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे और वीडियोस के अंदर आपको बहुत सारे कमेंट्स मिल जाएंगे कि इस ग्रुप ने मेरा जो है डेटा रिकवर किया है, इंस्टाग्राम ने, इंस्टाग्राम पे इस बंदे ने मेरा जो है डेटा रिकवर किया है, वहाँ पे यहाँ पे। तो उन कमेंट्स को बिल्कुल भी आपको ध्यान नहीं देना है और किसी को भी आपको कोई भी ransom पे नहीं करना है। कोई भी सॉफ्टवेयर या कोई आपको बोलेगा कि मेरे पास है, आपको किसी पे भी भरोसा नहीं करना है और किसी को भी एक भी पैसा जो है आपको ransom नहीं देना है। ये दो बातें। अब हम बात करते हैं कि इसको Remove कैसे करेंगे। मैं आपको अभी कंप्यूटर के स्क्रीन पे लेके चलता हूं और मैं आपको कुछ प्रोसेस दिखाता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूं कि ज़रूर हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम जितने भी वीडियोस आते हैं ransomware के रिलेटेड और जो भी हमारे पास अपडेट्स आती है तो हम अपनी चैनल पे अपडेट करते रहते हैं। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं, पहले आपको क्या करना है। पहले हमें जो है होस्ट फाइल को एडिट करना पड़ता है। होस्ट फाइल वो वाली फाइल होती है, वो वाली, वो वाला फोल्डर होता है आपके कंप्यूटर में जहाँ पर आपके कंप्यूटर के आईपी एड्रेस छुपे होते हैं। तो जो आईपी एड्रेस आपके कंप्यूटर में होते हैं, अटैकर क्या करता है, वहाँ पर कुछ और आईपी एड्रेसेस डाल देता है जो कि पूरा रिमोटली एक्सेस आपका कंप्यूटर करता है और फर्दर डैमेज उसको कर पाता है। इसीलिए इंटरनेट कनेक्ट करने से पहले आपको होस्ट फाइल को एडिट करना पड़ता है और जो भी अननोन आईपी एड्रेस है उनको Remove करना होता है। अब यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक होता है रिमूवल, दूसरा होता है डिक्रिप्ट। रिमूवल जो होता है उसको बोलते हैं virus removal process. Simply अगर आपका डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप सिंपली याद रखिए, आप अपने कंप्यूटर को रिसेट करें। आप अपने कंप्यूटर को रिसेट करने के बाद अपना जो कंप्यूटर है वो बिल्कुल ईजीली यूज़ कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन अगर आपका डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है।
ओके, सो अभी मैं कंप्यूटर के स्क्रीन पे हूँ और मैं आप, आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप होस्ट फाइल को एडिट करेंगे। आपको सिंपली यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करना है और स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो है एन ओ टी ई नोट, यहाँ पर आपको नोट पेड डालना है, N O T E note pad. तो ठीक है, इसको सिंपली यहाँ पर राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। याद रखना, होस्ट फाइल के लिए आपको हमेशा जो है एडमिन एक्सेस चाहिए होता है। अब इसके बाद इस तरीके का कुछ इंटरफेस खुलेगा, आपको फाइल में जाना है और फाइल में जाने के बाद आपको यहाँ पर ओपन करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्टरी फॉलो करनी है, आपको सी ड्राइव में आना है। सी ड्राइव में उसके बाद आपको विंडोज़ पे आना है। विंडोज़ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो है सिस्टम 32 बिट का एक फोल्डर दिखेगा, आपको उस पर आना है। और सिस्टम 32 बिट के बाद आपको थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से जो है आपको ड्राइवर्स का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको ड्राइवर्स पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर मैं ड्राइवर्स पे क्लिक करता हूँ और उसके अंदर आपको ई टी सी का फोल्डर मिलेगा, ई टी सी पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑल फाइल सिलेक्ट करनी है। अब ऑल फाइल सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको होस्ट फाइल मिल जाएगी, सिंपली इसको ओपन करना है। ठीक है, अब ये आपकी होस्ट फाइल है और यहाँ पर जो आईपी एड्रेसेस यहाँ तक लोकल होस्ट तक है, ये सारे के सारे आपके आईपी एड्रेसेस है और इन आईपी एड्रेसेस को आपको कुछ नहीं करना है। ठीक है, अब अगर कोई और आईपी एड्रेस आपको देखने को मिलता है इसके बगैर, तो सिंपली उनको क्या करना है, आपको सारे जितने भी आईपी एड्रेसेस है वो सारे के सारे जो है Remove करने हैं। अगर आपके पास इतने ही आईपी एड्रेसेस है तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली यहाँ पर फाइल ऑप्शन है और सेव करना है। सेव करने के बाद आपको यहाँ पर क्लोज, यहाँ पर जो है क्रॉस पे आना है और उसके बाद जो है आप अपना इंटरनेट आराम से यूज़ कर सकते हैं। अब पहली जो प्रोसेस ये आपने कंप्लीट करी है, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जो है अपना कंट्रोल पैनल पे जाना है। आप सिंपली विंडोज़ आर लगाएंगे और यहाँ पर आप लगाएंगे A P P W I Z dot C P L, ये शॉर्ट फॉर्म है जो है कंट्रोल पैनल में जाने के लिए। सिंपली एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर देखना है, अगर कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो virus, मान लो कि आपका virus आज आया है, कोई भी सॉफ्टवेयर आज के बाद अगर आपके कंप्यूटर में आता है तो उनको सिंपली यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद सिंपली अनइंस्टॉल कर देना है। अब ये रही दूसरी प्रोसेस जो आपको करना है। उसके बाद जो है आपको अपना कंप्यूटर एक लेजिटिमेट antivirus से स्कैन करना है, क्योंकि जो रैंसमवेयर्स आते हैं वो इसीलिए आते हैं अगर आपने कोई ऐसी वेबसाइट विजिट करी है जहाँ से आप क्रैक किसी का डाउनलोड करना चाहते हैं या कोई ऐसी एक्टिविटी करना चाहते हैं जो कि लीगल नहीं है, तो वहाँ से ही बहुत सारे रैंसमवेयर्स आपके कंप्यूटर में आने के चांसेस होते हैं। तो इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहाँ से बिट डिफेंडर दो तीन सौ रुपये में खरीदिए अगर आप एक, अगर आपके पास कोई प्रीमियम antivirus नहीं है। और उसके बाद आप अपना जो है अपना कंप्यूटर आपको स्कैन करना है और जो भी malware ये डिटेक्ट करता है उसके बाद सिंपली उसको जो है Remove करना है। अगर आप विंडोज़ 10 यूज़ करते हैं सिंपली आपको जो है उसके बाद जैसे ही आप स्कैन करेंगे आपको स्टार्ट में आना है और ransom जो है सर्च करना है, आपको Ransomware Protection का ऑप्शन आएगा, उसको सिंपली इनेबल करना है क्योंकि आपके कंप्यूटर में जो है फर्दर डैमेज ना हो। उसके बाद आपको क्या करना है हमें रिकवरी के लिए, देखो रिकवरी के लिए जैसे मैंने आपको पहले ही बोला कि अभी तक कोई ऐसा सॉफ्टवेयर है नहीं। पहले हम क्या करेंगे, अगर आपके कंप्यूटर में कोई रिस्टोर पॉइंट है, कोई बैकअप है, तो आप वहां से अपने डेटा को रिकवर कर सकते हैं। मान लो आपका रिस्टोर पॉइंट है आज से दो दिन पहले, आज का आपका वायरस आज आया है, तो आप अपने कंप्यूटर को रिस्टोर पॉइंट पे जो है बैक टू that stage ले जा सकते हो जहां पर आपका कंप्यूटर सही से चल रहा था। आप ये कैसे करेंगे, सिंपली आपको विंडोज़ आर पे सिर्फ, सिर्फ फिर से यहाँ पर प्रेस करना है विंडोज़ आर एक साथ, और उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है R S T R U I dot E X E, ठीक है। ये सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है और आपका जो है कंप्यूटर रिस्टोर पॉइंट देखेगा अगर आपके कंप्यूटर में कोई भी रिस्टोर पॉइंट है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट के बाद यहाँ पर आपको शो मोर रिस्टोर पॉइंट्स पे क्लिक करना है। मान लो मेरा जो कंप्यूटर था यहाँ पर एक रिस्टोर पॉइंट है यहाँ पर तीन चौबीस का, तो ये लगभग मार्च का जो है मेरे पास एक रिस्टोर पॉइंट है। अगर आपका कंप्यूटर में कोई ऐसा रिस्टोर पॉइंट है पहले अगर आपका वायरस आज आया है आज से पहले का, तो सिंपली इस पर क्लिक करना है और उसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको सिंपली फिनिश करना है और आपका कंप्यूटर स्टार्ट हो जाएगा और जो भी चेंज उस डेट के बाद आपके कंप्यूटर में होगी होगी तो आपका जो डेटा है वो बिल्कुल यहाँ पे मिल जाएगा आपको। अब अगर आपके पास जो है बैकअप नहीं है, उसके बाद हम और एक सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं जिसका नाम है क्यूपी photo Rec, जो कि Testdisk का है। और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि कैसे आप इसको यूज़ करेंगे और कैसे आप इसको डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है और ये जो सॉफ्टवेयर है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही डेटा इससे ये रिकवर करता है बहुत सारे सिनेरियोज़ में। तो सिंपली मैं यहाँ पर जाता हूँ फोल्डर में और इस सॉफ्टवेयर को बताता हूँ कि कैसे यूज़ करना है। आपको जो है डाउनलोडिंग लिंक यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगी। यहाँ पर मैं यहाँ पर आता हूँ अपने ड्राइव में और यहाँ पर मेरे पास ये Testdisk का जो है ये सॉफ्टवेयर है। सिंपली एक जो है जब आप डाउनलोड करेंगे आपको एक जिप फाइल मिलेगी, एक्सट्रैक्ट करना है आपको। मैं एक्सट्रैक्ट here पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद आपको ये वाली फाइल मिल जाएगी Testdisk की। सिंपली आपको उसको ओपन करना है और यहाँ पर नीचे आना है और जो दूसरा क्यूपी photo Rec underscore win है इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद येस करें और उसके बाद थोड़ा सा वेट करिए जब तक इसका इंटरफेस खुल जाएगा। अब जैसे इंटरफेस इसका खुल जाएगा मैं आपको बताता हूँ उसके बाद आपको क्या करना है। तो ये देखिए इसका इंटरफेस यहाँ पर है। सिंपली आपको यहाँ पर जो है होल डिस्क सेलेक्ट करनी है। होल डिस्क सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ब्राउज में आना है।
ब्राउज में आना है और यहाँ पर आपको कोई भी फोल्डर सिलेक्ट करना है जहाँ पर आप जो है रिकवर्ड फोल्डर्स जो है रखना चाहते हो। मान लो यहाँ पर आप एक नया फोल्डर भी बना सकते हो। मैंने एक नया फोल्डर बनाया, उसके बाद मैं ये सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर सिलेक्ट के फोल्डर पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद फाइल फॉर्मेट्स में आता हूँ और यहाँ पर मैं रीसेट कर देता हूँ इनको, ठीक है। रीसेट करने के बाद मान लो अगर आपके पास कोई पीडीएफ आपको रिकवर करना है तो आप सिंपली पीडीएफ लगाएंगे, ठीक है। आपके पास अगर कोई पीएनजी है तो आप यहाँ पर पीएनजी लगाएंगे। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर टिक करना है और टिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा मैं जल्दी जल्दी मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, मान लो अगर आपके पास कोई जेपीजी है तो आप यहाँ पर जेपीजी लगाएंगे और यहाँ पर ये जेपीजी जो भी आपके पास यहाँ पर जेपीजी इमेज होगी वो वहाँ पर आ जाएगी सिंपली। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ओके करना है और ओके करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च पे क्लिक करना है, ठीक है। अब सर्च कर दिया और सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ी सी प्रोसेस आपको देखने को मिलेगी। जब तक ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा तब तक आपको यहाँ पर वेट करना है। यहाँ पर आप देखिए कुछ पीएनजी Files जो हमारी है, मैंने सिर्फ पीएनजी यहाँ पर सिलेक्ट किया है तो कुछ पीएनजी Files यहाँ पर हमें रिकवर देखने को मिल रही है। अब हम अगर यहाँ पर आते हैं मेन स्क्रीन पे और यहाँ पर हम उसी फोल्डर में जाएंगे, मैं थोड़ा सा यहाँ पर बैक आता हूँ और यहाँ पर मैं इसी फोल्डर पे आता हूँ। यहाँ पर मैंने न्यू फोल्डर बनाया था, तो आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर रिकवर का एक फोल्डर आ रहा है और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो ये जो Files है वो अच्छे से काम कर रही है, ठीक है। अब ये था ये वाला ये वाला सॉफ्टवेयर। उसके बाद हमारे पास और एक सॉफ्टवेयर है डेटा रिकवरी का, उसका नाम है Wondershare Recoverit, जो कि एक प्रीमियम antivirus है लगभग एक सौ उन्नीस डॉलर का। लेकिन अगर आप उसको बाय करना चाहते हो तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, लेकिन वो आपको लगभग आज ऑफर में प्रोवाइड करा रहा है, लगभग आपको हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ तक वो आपको पड़ेगा। वो वहाँ पर आप डाउनलोड करें और उसको यूज़ करें, क्योंकि प्रीवियस जितना भी लगभग हमारे पास सौ वारंट्स है उनमें वो काम करता है, लेकिन न्यू वारंट्स में जैसे ही आता है उन पर काम नहीं करता है। आज ही उसको बाय करके रखिए, क्योंकि वो विद इन ए मंथ और टू मंथ्स वो जो है अपना जो भी ये encrypted Files है वो वहाँ पर एक एल्गोरिदम, एडवांस्ड एल्गोरिदम जो है वो डालते हैं अपने सॉफ्टवेयर में और उसकी मदद से जो है डेटा को लगभग आप रिकवर कर सकते हैं। तो आज भी वो ट्राई कर सकते हैं, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा Wondershare की। और अगर आपके पास कोई पीडीएफ है आप I love P D F dot com भी विजिट कर सकते हैं और वहाँ पर रैपियर पीडीएफ को आपको सिलेक्ट करना है और जो पीडीएफ है वो वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देनी है और पीडीएफ को रैपियर करना है। तो ये था आज का वीडियो एंड होपफुली आपको वीडियो पसंद आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं और एक वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।